Hello guys, welcome back to my channel drama series. Episode eight तक की कहानी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि गुवई और मोमो हॉरर मूवी देख रहे होते हैं कि तभी कोई दरवाजे पर आता है। वेल आगे दरवाज़ा गुवई खोलता है तो फुफई रहता है और कहता है, मुझे मोमो से बात करनी है। तो मोमो कहती है, क्या बात है? तो फुफई कहता है, नीचे आओ। तो मोमो चली जाती है उसकी बात सुनने के लिए। इधर गुवई थोड़ा सैड होता है मोमो को जाते देख। फिर कुछ देर बाद मोमो घर वापस आ जाती है तो गुवई का रवैया थोड़ा बदला रहता है। तो मोमो कहती है, मुझे फुफई ने अपने प्यार का इजहार कर दिया। ये सुनकर गुवई और गुस्सा जाता है। फिर मोमो धीरे धीरे सब बताती है और कहती है, फुफई ने कहा मैं तुमसे प्यार करता हूँ, प्लीज़ मुझे एक चांस दो, और मुझे पीछे से कसकर पकड़ लिया। तो गुवई खड़ा हो जाता है और कहता है, मैं अभी उसे सबक सिखाकर आता हूँ। तो मोमो गुवई को रोक लेती है और कहती है, मैंने उसे जवाब दे दिया। तो गुवई कहता है, तुमने क्या कहा? तो मोमो कहती है, मैंने उसे साफ-साफ मना कर दिया और वहाँ से चली आई। ये सुनकर गुवई बहुत खुश हो जाता है और हंसने लगता है। तो मोमो उसके तरफ देखती है तो गुवई हंसना बंद कर देता है। उसके बाद गुवई अपने रूम जाकर मोमो ने जो रिजेक्ट कर दिया इस बात पर खूब हंसता है और बहुत खुश भी होता है। इधर फुफई देवदास मोड में चला जाता है और बाहर टहलता है कि तभी उसे वांगशन कॉल करती है, पर फुफई कॉल नहीं उठाता। तो उसे वांगशन रास्ते में मिल जाती है और फुफई को अपने साथ ले जाती है। तो फुफई वांगशन को कहता है, मैंने मोमो को अपने प्यार का इजहार कर दिया लेकिन उसने मना कर दिया। तो वांगशन फुफई को समझाने की कोशिश करती है और कहती है, क्या तुम्हें मोमो ने मारा है? तो फुफई कहता है, मेरे पापा ने मारा है, लेकिन कोई बात नहीं, ये थोड़ा सा कट है, पर मोमो मुझे पसंद नहीं करती। तो वांगशन कहती है, अगर मैं कहूँ मैं तुम्हें पसंद करती हूँ, क्या तुम मुझे एक चांस दोगे? मैं तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ूंगी, मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगी। तो फुफई वांगशन को देखता ही रहता है। तो वांगशन कहती है, मुझे पता है तुम सिर्फ मोमो को पसंद करते हो, मैं इंतज़ार करूंगी तुम्हारा। तो फुफई कहता है, नहीं। तो वांगशन कहती है, ये मेरा डिसीजन है। तो फुफई कहता है, वांगशन मैं इतना मजबूत नहीं हूँ कि किसी चीज़ को फेस कर सकूँ, क्योंकि मुझे नहीं पता किसी लड़की के रिजेक्ट करने के बाद मैं क्या करूँ, तुम अच्छी हो। तो वांगशन कहती है, मुझे पता है कि तुम अभी ठीक नहीं हो, एक दिन तुम ठीक हो जाओगे, मुझे पता है।
कि तुम चंचल नहीं हो, समझे? अगर तुम्हें कोई चंचल कहता है ये सही नहीं है, क्योंकि मैं जानती हूँ कि तुम सिर्फ मोमो को ही हर समय प्यार करते थे, लेकिन मोमो तुम्हें पसंद नहीं करती, सोचो जरा। और हाँ, मैं छोटी नहीं हूँ, हम दोनों परफेक्ट मैच हैं। और दोनों खड़े हो जाते हैं। तो फुफई कहता है तुम मुझे अच्छा फील करवाने की कोशिश कर रही हो क्या? तो वांगशन कहती है क्या मेरी बातें तुम्हारे दिल को नहीं छू रही? और अपना हाथ फुफई को देती है और फुफई हाथ पकड़कर खड़ा हो जाता है। इधर मोमो ऑफिस में रहती है पर उसका पूरा ध्यान मोबाइल पर ही रहता है। तो लीना उसे दो बार पुकारती है तो वो खड़ी हो जाती है। तो डायरेक्टर कहती है बैठ जाओ, अपना आइडिया दो। तो मोमो अपना सुझाव देती है। तो उसके पास ढेर सारा प्रपोजल रहता है। ये सुनकर लीना खुश हो जाती है। तो डायरेक्टर कहती है लीना तीन प्रोजेक्ट तैयार करो, उसमें से एक चुना जाएगा, नेक्स्ट मंडे तक रेडी रखना। और मीटिंग को डिसमिस कर देती है। उसके बाद मोमो को कॉल आता है वांगशन का, तुम जल्दी से यूनिवर्सिटी आओ, क्या तुम्हें आज प्रोजेक्ट जमा नहीं करना है, आज लास्ट डेट है। और कहती है मुझे तुम्हें कुछ बताना है। तो मोमो कहती है क्या बात है? तो वांगशन कहती है मिलकर बताऊंगी। तो मोमो कहती है ठीक है। तो मोमो लीना से इजाज़त लेकर चली जाती है। आगे कॉलेज में काफ़ी भीड़ रहता है। तो मोमो कहती है क्या तुम मुझे कुछ बताने वाली थी, तुमने कहा था मिलकर बताओगी, तो बताओ। तो वांगशन कहती है मैं बाद में बताऊंगी। तो मोमो कहती है ठीक है कोई बात नहीं। इधर गुवई आता है और कहता है क्या तुम्हें अपना प्रोजेक्ट जमा नहीं करना है? तो मोमो कहती है तुम मुझे मत चिढ़ाओ, समझे, मेरा रिपोर्ट प्रिंट हो रहा है और तुम अपने पुराने कैंपस में क्यों आए हो? तो गुवई कहता है मुझे कुछ काम है इसलिए, ये मेरी सीनियर जिन है। तो मोमो कहती है मैं इनसे पहले मिल चुकी हूँ, है ना? तो जिन कहती है क्या ये तुम्हारी गर्लफ्रेंड है? तो गुवई कहता है तुम कैसे जानती हो मोमो इसको? तो मोमो गुवई को कहती है तुम अपने शब्दों से गलतफहमी मत बनाओ। तो जिन कहती है गलतफहमी मतलब? तो मोमो कहती है मैं एक्सप्लेन करती हूँ, गुवई ने मेरी लेक्चर में हेल्प की थी इसलिए ये मुझे अच्छे से जानता है, मैंने इसकी हेल्प की थी प्रोफेसर जियांग के एक्सपेरिमेंट में। तो जिन कहती है इसका मतलब तुम दोनों कपल नहीं हो? तो मोमो कहती है नहीं। तो गुवई कहता है तुम्हारा टाइम आ गया प्रिंट करवाने के लिए, जाओ, और गुस्से से बोलता है और वो चली जाती है। आगे मोमो गुवई से बात करने की कोशिश करती है लेकिन गुवई अपने सीनियर के प्रोजेक्ट को कैलकुलेट कर रहा होता है। ये देखकर मोमो थोड़ा अपसेट हो जाती है। ये सब वांगशन देख रही होती है तो वो स्माइल करती है। फिर मोमो अपने प्रोजेक्ट पर स्टेपनर मार रही होती है तो वो काम नहीं कर रहा होता है। तो वो स्टेपनर को कहती है ये काम नहीं कर रहा है और उसे पटक देती है। तो गुवई उसे देखता है लेकिन कुछ नहीं कहता और सीनियर की हेल्प करता है। तो मोमो गुवई को बाय कहकर चली जाती है। आगे वांगशन पूछती है मोमो क्या हुआ? तो मोमो कहती है कुछ भी तो नहीं, और कहती है तुम कुछ बताने वाली थी ना? तो वांगशन कहती है मैंने फुफई को अपने प्यार का कन्फेस कर दिया।
तो मोमो कहती है तो उसने क्या कहा? तो वांगशन कहती है, मुझे नहीं पता, लेकिन उसने रिजेक्ट भी नहीं किया, लेकिन मैं गिव अप नहीं करूंगी। तो मोमो आगे जाने लगती है। तो वांगशन पूछती है, क्या तुम गुस्सा हो? तो मोमो कहती है नहीं, और कहती है मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ, उसने मुझे कन्फेस किया था लेकिन मैंने रिजेक्ट कर दिया। तो वांगशन कहती है मुझे पता है। तो मोमो कहती है सच में? तब तो सब सही है, लेकिन मैं इनोसेंट हूँ। तो वांगशन कहती है मैं जानती हूँ, और दोनों हंसी मजाक करने लगते हैं। आगे वो दोनों हॉस्टल रूम जाते हैं। वहाँ मोमो देखती है मैंगलू सैड होकर अपने लैपटॉप के पास बैठी रहती है। तो वो मोमो से कहती है क्या तुम मेरा खाना खरीद कर ला सकती हो? तो मोमो कहती है मेरी सैलरी नहीं आई है, मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ मेरी माँ ने रेंट दिया है। तो मैंगलू कहती है क्या मैं तुम्हारे घर आकर खाना खा सकती हूँ? तो मोमो कहती है नहीं। तो मैंगलू सैड हो जाती है कि तभी मोमो को कॉल आता है गुवई का और कहता है क्या तुम घर जा रही हो? मैं तो जा रहा हूँ अभी। तो मोमो कहती है इतनी जल्दी क्या है? तो गुवई कहता है मेरी माँ आ रही है। तो मोमो चौंक जाती है और कहती है कौन? तो गुवई कहता है मेरी माँ, वो तुम्हें खाने पर बुलाई है। तो मोमो कहती है मैं भूखी नहीं हूँ। तो गुवई कहता है मैं उनसे कह दूँ क्या? तो मोमो कहती है नहीं, लेकिन वो मुझे क्यों ट्रीट दे रही है? तो गुवई कहता है मुझे नहीं मालूम, उनसे पूछूं क्या? तो मोमो कहती है नहीं, मैं जाऊंगी तुम्हारे साथ। तो गुवई कहता है ठीक है, मैं तुम्हारा नीचे वेट कर रहा हूँ। तो मोमो कहती है ठीक है। उसके बाद मैंगलू मोमो से पूछती है क्या हुआ? तो मोमो अपना रोंदू वाला फेस बनाकर कहती है गुवई की माँ आ रही है, वो मुझे खाने की ट्रीट दे रही है। तो मैंगलू कहती है तुम्हें जाना चाहिए, तुम क्यों नहीं जाना चाहती? क्या तुम्हें लग रहा है तुम पहली बार अपनी सास से मिल रही हो इसलिए तुम्हें लगता है वो तुम्हें पसंद करेगी या नहीं? तो मोमो कहती है मुझे कोई डर नहीं है। इधर मोमो नीचे आती है तो वो देखती है कि गुवई कुछ इंटरनेट पर सर्च कर रहा होता है। तो मोमो छुपकर उसे देखने की कोशिश करती है लेकिन देख नहीं पाती। तो गुवई से पूछती है क्या तुम सर्च कर रहे थे? तो गुवई कुछ भी नहीं बताता और कहता है चलो। तो मोमो कहती है सच में? तो गुवई कहता है क्यों नहीं, चलो, और दोनों चले जाते हैं। आगे रेस्टोरेंट में मोमो गुवई से पूछती है कहाँ है तुम्हारी माँ? तो गुवई कहता है वो रही। तो मोमो उनके पास जाकर कहती है हाय आंटी, मैं मोमो हूँ। तो गुवई की मॉम कहती है तुम ही हो वेंजुन की बेटी, काफ़ी सुंदर हो, बिल्कुल अपनी माँ की तरह। तो मोमो थैंक यू कहती है। तो गुवई कहता है माँ। तो उसकी माँ कहती है तुम लोग खड़े क्यों हो, चलो खाना खाने के लिए चलते हैं। और वो लोग बैठ जाते हैं और गुवई की माँ खाना ऑर्डर करती है। तो वो झींगा ऑर्डर कर रही होती है। तो मोमो कहती है गुवई को झींगा से एलर्जी है। तो गुवई की माँ कहती है तुम्हें कब एलर्जी हुई? तो गुवई कहता है जब मैं छोटा था तब हुई थी। तो उसकी माँ समझ जाती है कि ये मोमो से छुपाना चाहता है और उसके बाद वो लोग मछली का ऑर्डर कर देते हैं और खाते हैं। आगे गुवई की माँ घर जाना चाहती है लेकिन गुवई नहीं चाहता कि उसकी माँ घर जाए और कैब को जल्दी बुलाकर माँ को भेज देता है। आगे मोमो गुवई को समझाने की कोशिश करती है कि माँ के साथ कैसे रहना चाहिए और उनसे कैसे बात करनी चाहिए।
Gu Weiyi मोमो की बात पर ध्यान नहीं देता और वो दोनों घर चले जाते हैं। आगे मोमो अपने ऑफिस का काम कर रही होती है, लेकिन उसका प्रोजेक्ट नहीं बना होता तो वो उसे बनाती है कि तभी सर्कल उसके लिए पेप्सी लेकर आता है। तो मोमो गुवई को देखकर स्माइल करती है और फिर अपना काम करने लगती है। इधर मेंगलू और निंग मोमो के बर्थडे के लिए गिफ्ट खरीदने का प्लान बनाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग गुवई कहता है, तुम ऑफिस नहीं गई? तो मोमो कहती है, मेंगलू ने कहा वो मेरे घर पर आएगी, लेकिन मैंने मना कर दिया, टेंशन मत लो। तो गुवई कहता है, ये खाओ, मैंने तुम्हारे लिए खरीदा है। कि तभी उसके घर की घंटी बजती है तो मोमो कहती है, मैं जाती हूँ। तो गुवई कहता है, मैं जाता हूँ, और वो चला जाता है। तो दरवाज़ा खोलता है तो मोमो के सारे फ्रेंड्स उसे सरप्राइज देते हैं उसके बर्थडे का। तो मोमो कहती है, तुम लोग यहाँ क्यों आए? गुवई को घर गंदा पसंद नहीं है, जाओ। तो गुवई कहता है, आने दो, ये तुम्हारे बर्थडे का गिफ्ट है। तो सब खुश हो जाते हैं और घर को डेकोरेट करने लगते हैं। आगे मोमो बैलून फुलाकर ऊपर लगाना चाहती है, लेकिन नहीं होता। तो गुवई कहता है, मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ, और मोमो के बालों के माध्यम से बैलून को ऊपर लटका देता है। यहाँ आपको इन दोनों का फनी सीन भी देखने को मिलेगा। आगे वो सभी मिलकर मोमो का बर्थडे मनाते हैं और केक को भी काटते हैं और ढेर सारे पिक भी लेते हैं। उसके बाद सभी मिलकर एक गेम खेलते हैं। सेम कलर आने पर एक दूसरे को एक दूसरे से नज़र मिलाना पड़ता है और जो इस गेम में हार जाता है उसके फेस पर ड्राइंग बनाई जाती है। तो मोमो और गुवई का सेम कलर आता है तो उसकी बारी आती है और वो दोनों जब आंख में मिलाते हैं तो वो दोनों एक दूसरे के आंखों में खो जाते हैं। तो मैंगलू उसे जगाती है तो मोमो चौंक जाती है और ढेर सारा ड्रिंक पीने लगती है और गुवई भी ढेर सारा ड्रिंक करने लगता है। आगे वो लोग गेम को आगे बढ़ाते हैं तो गुवई की बारी आती है तो वो एक कलर को चुनता है, उसमें लिखा होता है, तुम जिससे प्यार करते हो उसकी फ़ोटो अपने मोबाइल के स्क्रीन पर लगाओ। और यहीं पर एपिसोड नाइन ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।